मेडिकल रूप से मृत घोशित होने के बाद भी मृत्यू पूरी तरह से नहीं होती पर व्यक्ति एक दिन में नहीं मरता ये एक धीमी प्रक्रिया है तो उस व्यक्ति द्वारा छुई गई हर चीज जलाई जाती है तो जब किसी व्यक्ति के जाने के बाद भी उसका शरीर कई रूपों में वहीं होता है तो कई तरह की ताकतें वहां रहने लगती है न केवल उस व्यक्ति की उजाएं वहां होती है बलकि दूसरी कई प्रकार की शक्तियां भी जब आपका जन्म हुआ था आप एक दिन में पैदा नहीं हुए हालांकि आपका जन्म दिन तय है आपको पैदा होने में नौ साड़े नौ महीने लगे है ना इसी तरह जब आप मरते हैं तो आप एक दिन में नहीं मरते आप धीरे धीरे मरते हैं मेडिकल रूप से मृत घोशित होने के बाद भी मृत्यू पूरी तरह से नहीं होती मुझे लगता है कि हमने इस बारे में बात की है पांचों प्राण धीरे धीरे कदम दर कदम बहार आते हैं भौतिक जीवन उर्जा जिसे आमतोर पर प्राण कहते हैं उसके पांच मूल रूप हैं दस हैं पर वो मुश्किल होगा तो हम पांच ही समझेंगे उन्हें कहते हैं समान, प्राण, उदान, अपान और व्यान मान लीजिए अगर एक डॉक्टर है जो किसी व्यक्ति को किसी पल में मृत घोशित करता है तो अगले 21 से 24 मिनट में समान बाहर निकलने लगेगा यानि शरीर में तापमान बनाए रखने के लिए समान जिम्मेदार है सबसे पहले शरीर ठंडा होने लगता है परमपरिक रूप से मृत्यों का पता लगाने के लिए नाक को छुआ जाता है अगर नाक ठंडी हो गई है तो वे समझ जाते हैं कि व्यक्ति मर चुका है वे आखें या दूसरी चीजे नहीं देखते वे सिर्फ नाक को छुटे है नाक ठंडी है यानि व्यक्ति मर चुका है तो समान तब बाहर निकलता है 48 से 64 मिनिट के बीच प्राण निकल जाता है उसके बाद 6 से 12 घंटे में उदान निकलता है उदान के निकलने से पहले कुछ तांत्रिक प्रक्रियाओं से शरीर फिर से जीवित हो सकता है पर उदान निकलने के बाद एक बहुत सूक्ष्म मौका होता है पर वो प्रैक्टिकल नहीं है सिवाए उसके उदान के जाने के बाद शरीर फिर जीवित नहीं हो सकता अगला है अपान जो 8 से 18 घंटे के बीच बाहर निकल जाता है व्यान जिसकी प्रकृति सुरक्षित रखने की होती है वो उसके बाद बाहर निकलता है सामान्य मृत्यू हो तो ये 11 से 14 दिनों तक बाहर आता रहता है तो हाला कि मृत्यू की समाप्ति तिथी हो सकती है पर व्यक्ति एक दिन में नहीं मरता ये एक धीमी प्रकृया है वाकई ये अभी हो रहा है धीरे धीरे योग से आप मृत्यू के मार्ग में रुकावट डाल सकते है पर उसे रोक नहीं सकते हाँ दैने का भ्यास एक रुकावट है जिससे ये धीमा हो जाता है पर रुखता नहीं है आज आपके पुराने कपड़ों से हम आपका DNA ले सकते हैं आपके जाने के बाद सौ साल बाद हम आपका कलोन बना सकते हैं हाँ या ना आपको पता है तो कम से कम आपकी भौतिकता आपके कपड़ों से जो ली जा सकती है और हम आपको फिर से बना सकते हैं कम से कम आप जैसा दिखने वाला व्यक्ति बना सकते हैं हम शरीर बना सकते हैं तो आप अभी भी हर जगा मौजूद हैं जब योगी मरते हैं तो वे हमेशा उस जोपड़ी को जला देते हैं जिसमें वे रह रहे हैं क्यूंकि वे नहीं चाहते कि DNA का एक भी अनू वहां जीवित रहे क्यूंकि जब एक तरह से आपका शरीर मौजूद होगा अगर उससे आपका शरीर फिर से बन सकता है तो जाहर है कि आपका शरीर मौजूद होता है है ना तो उस व्यक्ति द्वारा छुई गई हर चीज जलाई जाती है सब साफ किया जाता है इसी वजह से यही एक मुख्य कारण है कि आध्यात्मिक पत पर लोग अपनी भौ कमरे में जाएंगे तो आप देखेंगे तीन जोडी कपड़े अच्छे से रखे हुए होंगे पानी पीने के लिए बस एक बरतन खाने के लिए एक ठाली और सोने के लिए सिर्फ एक चादर एक भी अतिरिक्त वस्तु नहीं क्योंकि वो संसार की कई चीजों को छुना नहीं चाथा वो इसे कम से कम रखना चाहता है क्यूंकि उस्से पता है कि यदि वो अपने शरीर को चारों और फैलाएगा तो उसे एकठा करना और जाना बहुत कठिन होगा इसी लिए वो किसी भी तरह के शारिरिक संबंद नहीं बनाता है क्योंकि वो समझता है कि अगर उसका शरीर हर जगा होगा तो उसे एकठा करके जाना बहुत मुश्किल होगा जो लोग आपके शरीर से आए हैं वे भी समय आने पर आपके साथ नहीं जाना चाहते वे नहीं आएंगे मृत्य होने पर वो व्यक्ति जैसा था उस हिसाब से ये चीजें संब्हाली जानी चाहिए आज की दुनिया में जब लोगों ने तीन जन्मों के लिए परियाप्त कपड़े दस जन्मों के लिए परियाप्त जूते एक अठा कर लिए हैं तो वो सब जला देना सरासर बरबादी होगी और वैसे भी उनके जीने का तरीका और शरीर छोड़ने का तरीका ऐसा होता है कि वे हमेशा इस धर्ती पर फिर से आते हैं सब जलाने का कोई मतलब नहीं है कम से कम जो चीज़ें शरीर से बहुत करीब से जुड़ी हुई है जैसे उनके भीतरी कपड़े और वैसी चीज़ें जला देनी चाहिए उन्हें जरूर जलाना चाहिए क्योंकि वर्ना वो जीव आसानी से आगे नहीं बढ़ पाएगा वो समझ नहीं पाएगा उसमें ये समझने का विवेक नहीं होगा कि उसे यहां होना चाहिए या वहां होना चाहिए वो तै नहीं कर पाता निर्नाय लेने की ख्षमता नहीं होती क्योंकि विवेक नहीं होता शरीर छूटने के बाद प्राणी चीज़ों में फर्क नहीं कर पाता तो निर्णे नहीं होता बस प्रवृत्ती होती है यहां बहुत सी चीज़े हैं जो शरीर की हैं वो उनके पास रहेगा खास कर पहले कुछ दिनों में तो अगर घर में बहुत सारे इस्तमाल किये गए कपड़े हैं जो कि पश्चिमी दुनिया में एक समस्या है क्योंकि कपड़े इस तरह के हैं और समाज के तौर तरीके ऐसे हैं कि हो सकता है कोई छे महीने वही जैकेट बिना धोय पहनता रहे आप उसका इस्तमाल करते हैं और वहीं लटका देते हैं क्योंकि वहां ठंड है और शायद आपको इतना पसीना नहीं आता बदल रहा है क्योंकि ज्यादा तर लोग चीन में बने कपड़े पहन रहे हैं न कि भारत में बने कपड़े तो वे ऐसे कपड़ों का उप्योग कर रहे हैं स्वाभाविक रूप से उनका इस्तमाल करके उन्हें लटका देते हैं नकी दھोते हैं इन बातों का ध्यान रखकर हर पहलू को संभाला गया था पर हम इसे बड़े पैमाने पर खो रहे हैं इन कपड़ों का बार-बार इस्तमाल करके लटका दिया जाता है तो आप प्रयोग कर सकते हैं वैसे आज कुत्ते मौजूद हैं अगर आप एक पुलीस का कुत्ता लाएं और यहाँ एक हजार जैकेट हो और आप उसे कहें कि जिम की जैकेट बताओ तो वो बता देगा हाँ, गौड नहीं, बस डॉग तो जाहिर है आप वहाँ उस जैकेट में कई तरह से मौजूद हैं है ना? जिसे कुत्ता भी देख सकता है तो जब किसी व्यक्ती के जाने के बाद भी उसका शरीर कई रूपों में वहीं होता है तो कई तरह की ताकतें वहाँ रहने लगती है ना केवल उस व्यक्ती की उर्जाएं वहाँ होती हैं बलकि दूसरी कई प्रकार की शक्तियां भी आपका जैकेट एक तरह से खाली शरीर है और शरीर को खाली छोड़ना ठीक नहीं है तो या तो इसे तुरंत धो दीजिए भारत में सभी महेंगे कपड़ों को धो दिया जाता है पहले 10 या 11 दिनों में सभी कपड़ों को धोकर अलग-अलग जगा बांट दिया जाता है न की एक ही जगा सारे कपड़े एक ही परिवार को नहीं दिये जाते आप ये पक्का करते हैं कि जैकेट यहां जाए पैंट वहां जाए वो वहां और ये वहां जाए ताकि सब कुछ इतना फैल जाए कि कोई भी महत्वपूर्ण उपस्थिती न हो या फिर शरीर के साथ जो भी कपड़ा गहरा जुड़ा था उसे जला दें इन में से एक काम ज़रूर करना चाहिए या तो आपको उन्हें 50 राजियों में देना चाहिए ताकि बुढ़ा व्यक्ति भ्रमित न रहे कि कहां जाना है या आपको उन्हें जला देना चाहिए